Hey guys, a very very warm welcome to everyone. नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। जितने भी दोस्त यहाँ पर जुड़ रहे हैं, आई होप कि आप सब लोग अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे, परफेक्ट होंगे और अच्छा करेंगे अपनी लाइफ में गाइस। ठीक है, चलिए फटाफट से जुड़ जाइए जितने भी दोस्त यहाँ पर जुड़ रहे हैं साथियों। देखिए आज की जो मोटिवेशन है वो यही है साथियों, मैं आपको कुछ चीज़ दिखाना चाहूँगा। कल एक बहुत ज़बरदस्त सेशन हुआ साथियों, ठीक है, और ये लाइफ का दस्तूर है, जब आप कोई अच्छी चीज़ करने जाते हैं ना तो आपको अपोजिट में ना डेफिनेटली उसका बुरा तो मिलना ही मिलना है। कोई मतलब इस बात को ये लिख के ले लीजिए दोस्तों कि अगर आप कोई भी अच्छी चीज़ करते हैं लाइफ में तो आपको उसके अपो, अपोजिट कुछ ना कुछ तो मिलेगा। देखिए लाइफ आपको क्या देगी, मेरी बात ध्यान से समझिएगा। जब भी आप अच्छा ही करोगे लाइफ आपको क्या देगी। आकाश ए टू जेड करके कोई पता नहीं कौन छात्र है, मैं तो जानता भी नहीं हूँ, ठीक है। इन्होंने कमेंट किया आप तो टीचर के नाम पर कलंक हो, ठीक है। इन्होंने कमेंट किया आपको क्या करना है लाइफ जब भी आपको कुछ भी ऐसी कोई स्ट्रॉन्ग कंडीशन दे, ऐसे सिचुएशन में फंसाए तो आपको क्या करना है। देखिए मैंने क्या लिखा, आपकी प्यार भरी कमेंट के लिए आभार मित्र। वैसे आपने ऐसा क्यों बोला उसका कारण वर्णन नहीं किया। और आपको लाइफ ये भी देगी साथ में, आपको फोकस बस ऐसी कमेंट्स पर करना है जहां पर आपको अप्रेज किया जा रहा है, जहां पर आपकी तारीफ किया जा रही है साथियों, वहां पर आप लोगों को अपने आप को फोकस करना है साथियों पूरी तरीके से। चलिए आज रिपब्लिक डे है, साथ ही सरस्वती माता जी का पूजन का दिन भी है साथियों। आप सभी को दोनों चीजों की, दोनों ही त्योहारों की हार्दिक शुभकामनाएं साथियों, ठीक है। चलिए आज की इस कक्षा को आगे शुरुआत करते हैं दोस्तों और बढ़ाते हैं और कोशिश करेंगे कि एक से एक लाजवाब क्वेश्चंस को हम यहाँ पर कवर करें। साथियों आज के सेशन में आप लोगों को मैं बताना चाहूंगा कि एक Telegram चैनल है बहुत ही जबरदस्त, आप लोग इसे ज्वाइन कर सकते हैं। तो that is EVS by Lokesh sir. मैंने आज भी उसमें टाइम, डिस्टेंस और स्पीड के जो शॉर्ट ट्रिक्स होती हैं साथियों उसके हैंड रिटन नोट्स डाल दिए गणित के लिए। जितने भी छात्र हैं साथियों, वो जितने भी ऐसे छात्र हैं जो मैथमेटिक्स के में थोड़ा बहुत कमजोर महसूस करते हैं, वो नोट्स को डाउनलोड करके जरूर अटेम्प्ट कीजिए। तीन हजार दोस्तों ने अटेम्प्ट कर लिया है और मैं जो जो नोट्स देता जाऊं आप लोगों को उनको टाइमली, ठीक है, उन सभी नोट्स को टाइमली प्रिंट भी करा लिया करें, ठीक है, <clears throat> बिना किसी देरी के उन सभी नोट्स को, जो जो नोट्स आपको मिलते जाएं उनको डाउनलोड करके प्रिंट भी कराने का काम किया करें साथियों, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन लगाते हैं, सड़ी सब्जियों पर फफूंद किस कारण लगती है? पहला क्वेश्चन आपके सामने रहा, बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है। चलिए लेट्स सी कि कितने लोग सही आंसर करते हैं। सड़ी जो सब्जियां होती हैं उन पर जो फफूंद लगती है वो किसके कारण लगती है? वो जीवाणु के कारण, वो शैवाल के कारण, वो फंगस के कारण या ब्रायोफाइटा के कारण। साथियों ब्रायोफाइटा क्या है समझिए, हमने पेड़ों को ना क्लासिफाई किया है। देखो विटेकर ने पांच भागों में सभी जीवों को बांटा है।
आर एच विटेकर जो हुए हैं साइंटिस्ट, उन्होंने पांच भागों में बांटा है सभी जीवों को, सभी जीवों को। वो पांच भाग कौन कौन से हैं? प्लांट है, एनिमल है, ठीक है, प्रोटिस्टा है, फंगस है और साथ के साथ साथियों मोनेरा है, है ना, और क्या है, मोनेरा, ठीक। ये पांच भाग हैं। इसी में से प्लांट को फिर फर्दर आप अगर क्लासिफाई करते हैं, अगर आप फाइनली प्लांट को आगे क्लासिफाई करते हैं जब भी आप, तो प्लांट को क्लास, क्लासिफाई करने में आपको अलग-अलग क्लासिफिकेशन मिलेंगे, जैसे ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, ठीक है। अ, तो ये आप लोगों को, अ, क्लासिफिकेशन मिलेंगे अलग-अलग। लेकिन आपको जो फोकस रखना है क्वेश्चन पर रखना है, ऐसे नाम देखकर घबराना नहीं है पेपर में, क्योंकि आपको पता है फफूंद क्या है बेसिकली, है ना। फफूंद क्या है? फफूंद एक प्रकार की फंगस है दोस्तों। तो ये जो फंगस है, सड़ी सब्जियों पर जो फंगस लगती है, वो याद रखिएगा, this is due to rotten vegetables, ठीक है। ये कवक है बेसिकली, एक तरीके की क्या है, ये कवक है मेरे दोस्तों, ठीक है। कितने दोस्तों को समझ में आ गया कवक है? चलिए, ये रही कवक। अगर आपने कभी नहीं देखी हो साथियों, तो कई बार आपने देखा होगा कि कई बार जब लकड़ी पड़ी रहती है और बारिश वाला जो समय रहता है, तो उस बारिश के समय में ये जो कवक है, जो ठीक मेरे पीछे आप लोग देख पा रहे हैं, ये जो कवक है निकल आती है। किस किस ने देखा है? जिस जिसने देखा वो यस सर लिखो फटाफट से कमेंट सेक्शन में। जितने भी दोस्तों ने ये देखा है, ये कवक देखे, वो सब लोग यस सर लिख दो फटाफट से कमेंट सेक्शन में, ताकि पता चले कि हाँ सबने देखा है। यस सर लिख दो फटाफट से, यस, ठीक है। तो ये कवक आपको देखने को मिलती है साथियों, याद रखिएगा। चाणक्य का दूसरा नाम क्या है दोस्तों? What is the other name of Chanakya, है ना। चाणक्य का दूसरा नाम क्या है? What is the other name of Chanakya? चलिए, मशरूम्स, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, है ना। पद्मानंद है, गुणाढ्य है, कौटिल्य है, या फिर विशाख दत्त है दोस्तों। What is the other name of Chanakya? Chanakya का दूसरा नाम क्या है साथियों? सब लोगों को बताना है, कम ऑन एवरीवन। पद्मानंद है, गुणाढ्य है, कौटिल्य है या विशाख दत्त है? चलिए, बहुत बढ़िया, शाबाश। Yes, the other name of Chanakya is nothing but Kautilya, है ना। कौन है साथियों? कौटिल्य, ठीक है। कौटिल्य चाणक्य का दूसरा नाम है साथियों। कौटिल्य जो है वो चाणक्य का दूसरा नाम है दोस्तों, ठीक है, ठीक, याद रखिएगा।
आ, ये वही चाणक्य है साथियों जिन्होंने जो है मगध साम्राज्य में नंद जो थे उनको बेसिकली हरवाया, ठीक, और एक ऐसा छात्र तैयार किया जिसने पूरा साम्राज्य जीता। तो एक अध्यापक के जो गोद में साथियों हर चीज पलती है, उसके गोद में ज्ञान भी पलता है और इस तरीके की क्रांतिकारी चीजें भी पलती हैं। तो अगर आप एक टीचर बने तो आप किसी छात्र को कहां से कहां तक पहुंचा सकते हैं, ये चाणक्य से आप लोगों को सबको सीखना चाहिए साथियों, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, ठीक। और इन्होंने ही साथियों कौटिल्य अर्थशास्त्र भी लिखी है। आगे बहुपति बहुपत्नी विवाह समूह, ये सब अनियंत्रित विवाह, ये सभी किस प्रकार के हैं साथियों? ये परिवार वाले टॉपिक से क्वेश्चन है, फैमिली वाले टॉपिक से क्वेश्चन है, ठीक है। आज सब लोग बिजी कैसे हैं, एक सौ अट्ठावन लोग देख रहे हैं, लेकिन लाइक यार सिर्फ तिरासी हैं, ठीक है। यस, धनानंद को, है ना। प्लीज यार सबके सब छात्र से मैं वैसे तो बार बार कहना ठीक नहीं लगता, लेकिन कहना चाहूंगा कि प्लीज लाइक का बटन दबाते हुए चलिए साथ के साथ, है ना। मेरे को मोटिवेशन मिलती है कि यार KVS वाले छात्र रियली कुछ करना चाहते हैं अपनी लाइफ में, ठीक है। रियली KVS वाले छात्र सीरियस हैं, तो प्लीज लाइक का बटन दबाते हुए चलिएगा और साथ के साथ आंसर देते हुए चलिएगा। तो बहुपत्नी बहुपति ये सब क्या है साथियों? यस, ये सब के सब साथियों बहुविवाह है, है ना, पॉलीगेमस है साथियों। पॉलीगेमस एक सोसाइटी भी है, आप लोगों ने सुनी भी होगी, है ना। तो polygamous is a different thing, right, याद रखिएगा। ये बहुपत्नी बहुपति ये सब पॉलीगेमस के ही उदाहरण है दोस्तों, ये बात याद रखिएगा आप सब लोग, ठीक है। <clears throat> यहां पर आप देख सकते हैं इन महोदय की तीन तीन पत्नियां हैं साथियों, ठीक है। और ये ऐसा होता है, मतलब शायद कुछ देशों में अलाउड है, लेकिन भारत में आपको पॉलीगेमस नहीं अलाउड है साथियों। You are not allowed to do until और unless both of girls have no problem actually, ठीक है। चलिए, थकान की स्थिति में कोशिकाओं में कौन सा अम्ल एकत्रित हो जाता है? आप बहुत तेज भागते हैं साथियों, ठीक है, आप बहुत तेज भागते हैं, भागने पर आप पाएंगे कि आपकी मांसपेशियों में दर्द होने लगा है, है ना। भागते समय आप पाएंगे कि अचानक से आपकी मांसपेशियों में दर्द होने लगा है। ऐसा क्यों होता है, किस अम्ल की वजह से होता है साथियों? ये KVS व CTET दोनों ही पेपर वाले जो है काम चला सकते हैं, लेकिन KVS के लिए जो है कोर चल रहा है दोस्तों, ठीक है। चलो, lactic acid, malic acid, acetic acid, none of these. हाँ बिल्कुल, भारत में बैन है, लेकिन कब बैन है समझिए। मान के चलिए ये एक ए एक लड़का है, ये दो आ, स्त्रियों से शादी कर लेता है, बी और सी, है ना। जब तक बी और सी ये दोनों ए के साथ रहना चाहती हैं तब तक कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर बी कहे कि ए ने सी से शादी कर ली मुझको बताए बिना या फिर मेरी जानकारी में होते हुए, मेरे से शादी होने के बाद उसने सी से शादी कर ली और बी को इस बात से क्या है, ऑब्जेक्शन है तो ये शादी नहीं चल पाएगी, ठीक है। ये जो सी से शादी है वो नहीं चल पाएगी। सी से शादी तभी हो सकती है जब ए का और बी का डिवोर्स होगा, तभी वो सी से शादी कर सकता है, ठीक है, समझ गए? यस, याद रखिएगा साथियों, उस कंडीशन में हमारी बॉडी में बहुत भारी मात्रा में लैक्टिक एसिड बनता है साथियों, ठीक है। क्या बनता है साथियों? लैक्टिक एसिड बनता है। आप समझते हैं दोस्तों, आप जिम कर रहे हैं, अब कब बनेगा लैक्टिक एसिड, क्यों बनेगा, सबसे पहले समझिए। दो प्रकार का रेस्पिरेशन होता है, श्वसन दो प्रकार का होता है, एक होता है एरोबिक और एक होता है एनएरोबिक, है ना। आपने सुना होगा कि एरोबिक एक जिम है, मैं वहां पर जा रहा हूं, ठीक है। तो व्हाट इज दिस, एरोबिक और एनारोबिक दोनों के बीच में क्या फर्क है, समझिए ध्यान से। एरोबिक में होता क्या है साथियों, एरोबिक रेस्पिरेशन में होता क्या है, प्रॉपर ऑक्सीजन की सप्लाई होती है, in the presence of oxygen वो रेस्पिरेशन होगा, उस कंडीशन में कुछ भी नहीं होगा, एटीपीज की फॉर्मेशन होगी, एनर्जी की फॉर्मेशन होगी, कोई थकान नहीं होगी, कोई लैक्टिक एसिड नहीं बनेगा। लेकिन अगर मान के चलिए बॉडी को प्रॉपर ऑक्सीजन नहीं मिल रही है, if there is an absence of oxygen in that situation, you have to remember guys, वहां पर लैक्टिक एसिड बनेगा क्योंकि प्रॉपर एटीपीज की मात्रा नहीं बन पाएगी गाइस, ठीक है। तो आप जब थकान करते हैं तो मेक श्योर आप अपनी सिचुएशन से फास्ट अगर सांस लेंगे तो आपको थकान कम होगी। भागते समय भी आपका ध्यान जो होना चाहिए वो श्वास पर होना चाहिए कि आप प्रॉपरली श्वास ले रहे हैं नहीं ले रहे हैं। दोस्तों, ताजे फल तथा सब्जियां आहार में किस रूप में सम्मिलित किए जाते हैं, बताओ। ताजे फल और सब्जियां हमारे जो आहार में, ठीक है, वो किस रूप में, अ, किया जाता है? Sir EVS score is 27/30, I am very happy, आपका पढ़ाया हुआ सब आया। विकास कुमार खुश रहो भाई, है ना। सर फास्ट कराओ। प्रज्वल थोड़ा डिटेल करके चलेंगे प्रज्वल की KVS की क्लास है दोस्त, मैं भी चाहता हूं कि थोड़ा फास्ट करूं लेकिन टाइम लग रहा है थोड़ा, है ना, पढ़ाने में, ठीक। यस, देखो यार, बॉडी बिल्डिंग डाइट कौन देता है, फटाफट से कमेंट सेक्शन में लिखो। बॉडी बिल्डिंग कौन करता है, body building diet, come on comment section में लिखो। प्रोटीन्स, है ना, प्रोटीन्स जो हैं they are known as body building diet, ठीक है। एनर्जी सोर्स कौन है साथियों, ऊर्जा देने वाले सोर्स कौन से हैं जो ऊर्जा देते हैं, that gives us energy, yes, carbohydrate and fat, है ना, कार्बोहाइड्रेट और फैट। प्रोटेक्टिव कौन से हैं जो हमें सुरक्षा देते हैं, ठीक है, यस गाइस, प्रोटेक्टिव हमारे minerals and vitamins are the protective diet, ठीक है। सो ताजे फल और सब्जियां किसके बहुत बेहतरीन सोर्स हैं guys, they are very very rich source of minerals and vitamins, है ना, and roughage as well. So yes, they are not, they are used as a protective diet, है ना, किसके लिए, प्रोटेक्टिव डाइट के तौर पर यूज में लाए जाएंगे गाइस।
वन मोर थिंग, मैं एक और चीज आपसे कहना चाहूँगा, ये बिल्कुल एक और चीज मैं समझाऊँगा आपको। <clears throat> क्या कभी ऐसा हुआ है कि कोई भी हॉस्पिटल में भर्ती है मरीज, है ना, और उसके परिजन या फिर उसके रिश्तेदार उससे मिलने जा रहे हैं, तो क्या लेके जाते हैं उसके लिए? ढेर सारे फल लेके जाते हैं, है ना। जब वो हॉस्पिटल में होता है तो उसके लिए ढेर सारे फल, कोई पपीता, कोई चीकू, कोई केला, कोई सेब, कोई अमरूद, है ना, कुछ ना कुछ लेके जाते हैं, है ना। कोई ऐसा है कि एक बर्गर पहुँचा ले यार, बर्गर खा तू यार, पड़ा हुआ है, कोई बात नहीं, बेड पे ठीक हो जाएगा, एक बर्गर खा ले, हाँ कोई दिक्कत नहीं। फिर अगला पिज्जा लेकर आ, नहीं तू पिज्जा खा, कोई बात नहीं। ऐसा होता है कि नहीं? क्योंकि सबको पता है, हम ये बात जानते हैं कि प्रोटेक्टिव डाइट, अगर हमें बचना है रोगों से, तो we have to eat fresh fresh fruits and fresh vegetables guys. Fruits and vegetables are the key, ठीक है। यस गाइस, विश्व स्वास्थ्य संगठन का प्रबंधन कौन करता है गाइस, बताइए। कौन विश्व स्वास्थ्य संगठन का प्रबंधन करता है, कौन चलाता है पूरे विश्व स्वास्थ्य प्रबंधन को, बताइए फटाफट से कमेंट सेक्शन में। कौन चलाता है डब्ल्यू एच ओ का प्रबंधन, कौन करता है? हु डू द प्रबंधन ऑफ डब्ल्यू एच ओ? चलिए फटाफट से बताइए। यस, याद रखिएगा, दैट इज विश्व जन स्वास्थ्य की रक्षा, ठीक है। अच्छा, फटाफट से कमेंट सेक्शन में बता दो कि डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर कहाँ है जी, बताओ फटाफट से, डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर कहाँ है, बताओ कमेंट सेक्शन में, ठीक है, याद होना चाहिए। फटाफट से कमेंट सेक्शन में बताओ डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर कहाँ पर है। डब्ल्यू एच ओ की बेसिकली तीन चार चीजों पर काम करता है ये, governance, advocacy, information, capacity, right. सबसे पहले इंफॉर्मेशन, यानी कि ये बताएगा दोस्तों कि आखिरकार कोविड नाइनटीन जो है वो किस वजह से हुआ है, तो it gives the information, it gives the capacity कि अगर मान के चले किसी देश के पास में कोविड नाइनटीन की वैक्सीन नहीं है, वो करने की कोशिश करेगा, गवर्नेंस को हेल्प करता है, एडवोकेसी करता है किसी भी, आ, रोग की या फिर किसी भी, आ, चीज की। विटामिन डी का एक मुख्य स्रोत क्या है साथियों? What is our source of vitamin D, बताइए। What is the source of vitamin D?
चलिए देखिए ध्यान से साथियों, विटामिन डी जो है सनलाइट है ना, सूर्य के प्रकाश का स्रोत है। अब विटामिन डी के फायदे क्या हैं समझिए ध्यान से। अगर आप विटामिन डी लेते हैं दोस्तों तो आप सबसे पहली बात सनलाइट से मिलेगी, है ना, विटामिन डी। इसके बाद अगर फूड की बात करें तो फूड में याद रखिएगा जो लिवर ऑयल्स होते हैं सबसे ज्यादा विटामिन डी उसमें होती है। मतलब अगर आप कभी विटामिन डी की गोली भी खाएं, ठीक है, आपको दिखाना चाहूंगा मैं विटामिन डी की गोली कैसी होती है, एक बार मैं आपको दिखाना चाहूंगा द विटामिन डी की गोली कैसी होती है, ठीक है, और फिर मैं उस पर पढ़वाना चाहूंगा, कुछ चीजें लिखी होंगी, है ना। वन सेकेंड, एक बार चलिए, तो यहां पर देखिए ये विटामिन डी की गोली है, आप यहां पर देख रहे हैं पानी जैसा दिख रहा है आपको इसके अंदर। एक्चुअली ये पूरी तरीके से एक्सट्रैक्टेड है और ये जो है एनिमल से बनाई जाती है, एनिमल्स के लिवर ऑयल से बनाई जाने वाली एक गोली है, ठीक है, अभी ली नहीं है, ठीक है। और इसमें साफ-साफ लिखा है इसका जो केमिकल नेम है साथियों, कैल्सीफेरॉल, साफ-साफ लिखा हुआ है इसका केमिकल नेम साथियों, ठीक है, समझ गए। चलिए <clears throat> तो दैट इज विटामिन डी। और देखो विटामिन डी क्या करता है, क्यों जरूरी है, आपकी बॉडी में जो कोलेस्ट्रॉल होता है साथियों, अब देखो विटामिन डी धूप से नहीं आ रहा है, याद रखिएगा। अगर आपको ऐसा लगता हो साथियों कि विटामिन धूप, धूप से आता है विटामिन डी, नहीं, ऐसा नहीं है। जो हमारी सन है, सनलाइट है, उसमें यूवी रेज आ रही हैं। यूवी रेज जब आपकी सनलाइट में आती हैं और ये जैसे स्किन से कांटेक्ट करती हैं तो आपकी स्किन की स्किन के अंदर मौजूद कोलेस्ट्रॉल जो होता है उसको ब्रेक डाउन करती हैं कैल्सीफेरॉल में, है ना, विटामिन डी में ब्रेक डाउन करती हैं साथियों। सबसे ज्यादा बढ़िया क्या रहता है साथियों, कहां पर धूप लेता है? अंग्रेजों को देखो कभी है, कभी वीडियो में देखा होगा तो अंग्रेज पड़े रहते हैं बीच पे उल्टे, है ना, इस तरीके से, और मस्त धूप सेकते हैं बीचेस पे, है ना। क्यों सेकते हैं? क्योंकि देखो ये वाला जो पोर्शन है ना, बैक वाला है ना, जो हमारी ठीक मतलब बैक से थोड़ा ऊपर जहां पर कह सकते हैं हमारा लिवर और पीछे से किडनी जो रहता है वो वाला एरिया जो है, ये वाला एरिया, यहां पर सबसे ज्यादा विटामिन डी बनता है। अगर आप हाथ वगैरह से लोगे तो बहुत कम बनेगा, लेकिन अगर आप पीछे जाएंगे, पीछे से अगर आप लेते तो उसे काफी ज्यादा आपको विटामिन डी मिलता है साथियों। तो याद रखिएगा यूवी रेज मिलती है सन से, यूवी रेज पड़ती है आपकी बॉडी के कोलेस्ट्रॉल पे, कोलेस्ट्रॉल ब्रेकडाउन होता है फर्दर किसमें, विटामिन डी में गाइस। तो सनलाइट से विटामिन डी नहीं आता है, विटामिन डी आपकी बॉडी खुद बनाती है, खुद जनरेट करती है ब्रेक डाउन कर करके आपके अंदर के, आ, आपके अंदर के कोलेस्ट्रॉल से। तो दो जगह काम कर रहा है सनलाइट, एक तो कोलेस्ट्रॉल कम कर रही है बॉडी के अंदर, है ना, ब्रेक डाउन कर रही है कोलेस्ट्रॉल को, दूसरा विटामिन डी दे रही है। किस लिए जरूरी है? इम्यूनिटी के जितने भी रोग होते हैं, इम्यूनिटी डेफिशिएंसी जो रोग होते हैं, जहां पर इम्यूनिटी की डेफिशिएंसी पाई जाती है, उनको ठीक करने में साथियों विटामिन डी का काफी ज्यादा रोल रहता है दोस्तों।
आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, स्वाद इंद्रियों का मुख्य अंग क्या है दोस्तों, बताइए फटाफट से। स्वाद इंद्रियों को मुख्य, मुख्य क्या है बताओ फटाफट से, मुख्य अंग, स्वाद इंद्रियों का मुख्य अंग क्या है बताओ। मुंह है, ठीक है, लिप्स है, टंग है या टीथ है, बताइए फटाफट से। स्वाद इंद्रियों का मुख्य अंग, यस टंग है ना। हमारी जो जीवा है साथियों वही तो है हमारी स्वाद इंद्री। अब जीवा के बारे में याद रखिएगा दोस्तों, ठीक है, कि जीवा को किस तरीके से, कहाँ रह गए भाई आज सब लोग, और लाइक अभी भी कम है, एक सौ पचासी लाइक है यार, सब लोग लाइक का बटन दबा दो दोस्तों। कहाँ रह जाते हो तुम लोग, समझ नहीं आता। जब तुम्हें मैंने डेढ़ बजे का टाइम दे दिया है तो दे दिया है ना, ठीक है। तो ये जीभ है, ठीक है, ज्यादा मत निकालो, ठीक है, खैर। तो ये जो जीभ देख रहे हैं आप, ये स्वाद इंद्रिय। अब जीभ से रिलेटेड और क्या डिफिकल्ट क्वेश्चन बन सकते हैं समझ लीजिए, वो ये है, ये मान के चलो जीभ है, ठीक, तो जीभ के हिस्से होते हैं स्वाद के, याद रखिएगा। सबसे अगला वाला जो हिस्सा है वो कौन सा स्वाद लेता है साथियों, याद रखिएगा, जो सबसे अगला वाला हिस्सा है वो स्वीट टेस्ट के लिए जाना जाता है। उसके बाद याद रखिएगा साथियों सॉल्टी नमकीन टेस्ट के लिए जाना जाता है। उसके बाद याद रखिएगा दोस्तों, ठीक है, सौर खट्टा टेस्ट के लिए जाना जाता है। उसके बाद याद रखिएगा साथियों बिटर है ना, कड़वे टेस्ट के लिए जाना जाता है। उसके बाद याद रखिएगा अनियन है ना, प्याज वगैरह की जो बदबू होगी वो आएगी। और उसके बाद गार्लिक की है ना, यानी कि लहसुन की जो बदबू आएगी वो आएगी। तो कभी खा के देखिएगा, चीनी खाओगे तुरंत पता चल जाएगा चीनी खाइए, मीठा खाओगे तुरंत पता चल जाएगा मीठा खाए। लेकिन कभी भी अगर अनियन है वो थोड़ा खाने के बाद टेस्ट आता है। अनियन को आप आगे रखें, जीभ के अगले भाग में रखें, आपको नहीं पता चलेगा मीठा। या फिर एक काम करिए, चीनी का टुकड़ा लीजिए, चीनी के टुकड़े को अपनी पूरी जीभ बाहर निकाल के पीछे रख के देखिए, आपको मीठे का एहसास नहीं होगा। वहीं एक टुकड़ा जीभ के अगले वाले भाग में रखिए, आपको तुरंत एहसास हो जाएगा कि जीभ में कौन सा वाला भाग कहां पर है। साथियों मजा आ रहा है साथियों, एक बार यार सब लोग कमेंट सेक्शन में लिख दो मजा आ रहा है दोस्तों। अभी भी आप लोगों ने साथियों मेरी वीडियोस को शेयर नहीं किया है, ठीक है, मैं पूरा अपना हंड्रेड परसेंट एफर्ट लगा रहा हूं आप लोगों को कामयाब बनाने के लिए या फिर आप लोगों की हेल्प करने के लिए। तो please help me to expand the number of views, right. आप भी मेरी हेल्प करिए नंबर ऑफ व्यूज को एक्सपेंड करने में, ठीक है। चलिए आगे बढ़े। चलो, रोगों से सुरक्षा प्रदान करने वाले तत्वों कौन से हैं साथियों, बताओ। रोगों से सुरक्षा प्रदान करने वाले तत्व कौन से? यस कम ऑन, बहुत बढ़िया, सभी लोग आंसर करिए। कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन एवं विटामिन, या फिर हमारी विटामिन एवं खनिज कौन सा है साथियों? चलिए बहुत बढ़िया, पूरा मजा आ रहा है, बहुत बढ़िया, शाबाश, आना भी चाहिए, आना भी चाहिए, यस। बहुत बहुत धन्यवाद, हमारी पत्नी जी हमारे लिए पानी लेकर आई हैं, तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका। ठीक है, कक्षा देखनी है आपको, बैठ जाइए आराम से देखिए कक्षा। चलिए, वो भी कह रही हैं कि मुझे भी कक्षा देखनी है, क्या चल रहा है, क्या पढ़ा रहे हैं, मैं भी पढ़ लूँ थोड़ा, पढ़ लीजिए। फूड वगैरह से रिलेटेड टॉपिक चल रहे हैं, KVS का पेपर देखिए। चलिए, तो कोई बात, रोगों के लिए, रोगों से जो सुरक्षा प्रदान करते हैं वो तत्व कौन से साथियों? यस, याद रखिएगा दोस्तों, वो तत्व हमारे विटामिन्स और मिनरल्स हैं, है ना। विटामिन्स और मिनरल्स जो होते हैं साथियों, वो हमारी रोगों से सुरक्षा प्रदान करते हैं। अगेन दोबारा से मैं बात करूंगा, कार्बोहाइड्रेट्स फूड को क्या करेंगे दोस्तों? कार्बोहाइड्रेट्स भोजन को हमें एनर्जी देंगे, प्रोटीन्स और विटामिन्स ताकत देंगे, विटामिन्स और मिनरल्स हमारी सुरक्षा करेंगे दोस्तों। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। विश्व स्वास्थ्य संगठन that is W H O है ना, डब्ल्यू एच ओ साथियों वो क्या कहता है? हेल्थ के बारे में बात करता है कि health that quality of life के बारे में बात करता है। हेल्थ एक स्टेट ऑफ लाइफ है जिसमें हम wellness of body mind and spirit की बात करते हैं साथियों। Health is not merely the absence of disease and none of these. बताओ तो हेल्थ के बारे में याद रखिएगा। हेल्थ का मतलब है साथियों स्वस्थ रोग केवल रोग निर्बलता का भाव नहीं है, बल्कि शारीरिक, मानसिक और सामाजिक तंदुरुस्ती की पूर्ण अवस्था है। मतलब मैं समझाना चाहूंगा, वैसे तो खूब यूं हो गया ताकत है ना, वैसे तो भर गई भैया ताकत पूरी पूरी, यूं हो गई शरीर है ना। अब मेरा तो खैर कुछ भी नहीं है, पर यूं घूमते हैं ना कुछ जिम वाले हैं ना, यूं जिम वाले लड़के यूं घूमते हैं, और वैसे कोई भी आ रहा है क्षमता बिल्कुल नहीं है, हल्की सी बाइक से कुछ भी टच होगी साइकिल किसी की तो उसमें दो थप्पड़ मार दिए। अरे भैया थोड़ी सी तो आ, उसके अंदर देखो शारीरिक तो है, मानसिक और सामाजिक नहीं है, क्योंकि मानसिक होती तो समझदार होता और सामाजिक होती साथियों तो याद रखिएगा वह समाज के लिए भला करता, ठीक है, समाज को इस तरीके से बिहेव नहीं करता, ठीक है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। Which is the largest organ of our human body? हमारे शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा होता है? कम ऑन एवरीवन, सब लोग आंसर करिए। What is the largest organ of our body? और अगर क्वेश्चन पसंद आ रहा है साथियों, कंटेंट पसंद आ रहा है तो लाइक का बटन दबते रहना चाहिए। छोटी आंत, बड़ी आंत, लिवर या फिर पेनक्रियाज। चलिए इनके काम को देखते हैं साथियों।
साथियों पेनक्रियाज का काम क्या होता है? ये पेनक्रियाटिक जूस रिलीज करता है। लिवर हमारे न जाने बाइल जूस लीजिए, है ना, बिलिरुबिन लीजिए, बहुत तरीके तरीके के हमारे बॉडी में जो है एंजाइम्स रिलीज करता है ताकि हमारा भोजन फास्ट हो। अच्छा, एक होता है एंजाइम और एक होता है एसिड, है ना। एचसीएल तो एसिड है, फिर ये एंजाइम क्या करते हैं साथियों, कोई बताएगा what is enzyme? Enzyme catalyst के काम करते हैं। What is catalyst? देखो यार, कोई भी रिएक्शन हो रही है, ठीक है, कोई रिएक्शन हो रही है, जैसे कि मान के चलो एक रिएक्शन नहीं लेते, मतलब एक एग्जाम्पल के तौर पर ले लेते हैं, ये रिएक्शन नहीं है। चीनी डाली आपने पानी के अंदर और आपने बस उसमें रख दी, दो दिन बाद आप आए, आपने देखा कि चीनी गायब हो गई है, चीनी तो घुली, लेकिन अब इसमें कैटलिस्ट क्या है, आप हिलाने लगे, चीनी को हिलाने लगे तो जल्दी घुल जाएगी, तो हिलाना क्या है यहां पर, कैटलिस्ट। और एक और उदाहरण देता हूं, आप उसी पानी को गर्म करने लगे, हीट दे दे पानी को, तो चीनी और जल्दी घुल जाएगी, तो हीट क्या है यहां पर, कैटलिस्ट है। वैसे ही साथियों एंजाइम्स क्या है, उस पाचन को जो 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 10 घंटे में होता है उसे 5 घंटे में करवा के काम दे देंगे साथियों। समझ गए मेरी बात? तो पाचन को फास्ट करने के लिए साथियों हमारी बॉडी के अंदर ढेर सारे क्या रिलीज होते हैं, एंजाइम्स रिलीज होते हैं साथियों। सर जी मैडम को दिखाओ प्लीज, मैम को दिखाएंगे भैया, है ना। मैम के ये कह रही है कि मैं तैयार होकर आऊंगी, है ना। वो ये ना लड़कियों की आदत है, शर्मा गई मैं, हाय हाय, इठला गई मैं, हाय हाय, है ना। और वो भाग और गई, जैसे आपने कहा ना कि मैम को दिखा दीजिए, मैम को दिखा दीजिए, वो भाग गई, अरे नहीं नहीं नहीं। और उनको थोड़ा कैमरा, मतलब कैमरा जो है उससे थोड़ा सा मतलब अजीब सा लगता है, तो आएंगी वो, वो आएंगे, मैं मेरे को पता है वो थोड़ा सा तैयार होकर आएंगी, ऐसे ही नहीं आ जाएंगी, मतलब उनको थोड़ा रहता है। लड़कों का तो लाइक उठ उठे सुबह सुबह, नहाए भी नहीं नहाए, ठीक है, और आगे कैमरे के सामने पढ़ाना शुरू, लड़कियों का थोड़ा होता है टाइप का, ठीक है, समझिए आगे। स्मॉल इंटेस्टाइन और लार्ज इंटेस्टाइन, इनका काम समझिए। छोटी आंत क्या करती है, पेट में भोजन गया, एचसीएल ने भोजन को, फूड को आगे पहुंचाया छोटी आंत में। अब छोटी आंत कहेगी कि भैया है ये इंसान ने क्या खाया है, इंसान ने क्या खाया है, फल खाए, तो फलों से न्यूट्रिएंट्स ले लेगी छोटी आंत और आपके खून में मिला देगी, है ना। आयरन खाया तो थोड़ा आयरन ले लेगी, आयरन को खून में मिला देगी, ठीक है। आपने कुछ प्रोटीन खाया तो प्रोटीन को लेगी और प्रोटीन को खून में मिला देगी, ठीक है। ये छोटी आंत का काम है, है ना, समझ रहे मेरी बात। ये छोटी आंत के काम बता रहा हूं मैं। आयरन लिया, आयरन को खून में मिला दिया, ऐसे अलग अलग चीजों को खून में मिलाने का काम छोटी आंत करती है। अब मान के चलो किसी ने बर्गर खा ली, है ना, बर्गर खा ली, मान के चलो राजेश मंडल ने बर्गर खा ली, ठीक। अब बर्गर खाई है तो आंत दिख रही है इसमें से लूं तो लूं क्या, अरे यार कार्बोहाइड्रेट खा रहा है, खून में मिलाओ, है?
ओह ओ फैट खा रहा है, मक्खन वाली बर्गर है, अल्लाह फैट दे, फैट में ला रहा है, है? और फिर वो सरक और नहीं रही है बर्गर आगे, है ना, पेट में। जो याद रखिएगा दोस्तों, बर्गर सरक और नहीं रही है पेट में, क्यों? क्योंकि रफेज नहीं है ना बर्गर के अंदर, तो बर्गर सरक नहीं रही आगे, तो ऐसे आंत को ज्यादा मेहनत करनी पड़ी, ओ छील दिया, अंदर से छिल जाती है आंत। याद रखिएगा जो आंत होती हैं, जब आप बेकार भोजन करते हैं तो ये जो आंत हैं ये आपकी छिल जाती है अंदर से, और छिलने के बाद फोड़ा हो जाते हैं, आंत दुखी एकदम है, क्या खा लिया इस इंसान ने, मैं बताऊंगी इसे, ठीक है, ठीक। और फिर उसे आगे पहुंचा देते, ले बड़ी आंत को दे देते, ले तू संभाल दोस्तों, ठीक है। बड़ी आंत भी क्या करती है बेचारी, वही करती है, एक आध बार कोशिश करती है कई बार, ठीक है, ठीक, एक आध बार कोशिश करेगी, लो पानी को डाल दो, ठीक है, पानी लेती है बड़ी आंत, खून में मिला देती है पानी को वापस से, कुछ मिनरल्स वगैरह जो छोटी आंत से रह जाते हैं, विटामिन, उनको मिला देती है। लेकिन अगर मान के चलो आप क्या कर रहे हैं, ज्यादा आपने अति कर दी है, ठीक है, अब खाए जा रहे हैं, खाए जा रहे हैं, ठूसे जा रहे हैं, ठूसे जा रहे हैं, ठीक है, तो याद रखिएगा क्या हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा, बड़ी आंत हाथ जोड़ देगी, महाराज जय हो तुम्हारी, हमारे बस की ना है, खाए जा रहे हो हैं, वो देख रहा है, हम देख रहे हैं, हमारे बस की नहीं है, हाथ जोड़ देगी। हाथ जोड़ देगी तो क्या, जो पानी को एब्जॉर्ब करती ना वापस हमारे खून में मिलाने के लिए, ठीक है, जो पानी को एब्जॉर्ब करती है हमारे खून में मिलाने के लिए, ना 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 हमसे ना होगा, दस्त लग जाएंगे आपको, समझ रहे हैं, वही है दस्त की कंडीशन। दस्त समझ जाइए, दस्त है क्या कि आते आंतों ने अब पानी को वापस से आपके शरीर में भेजना बंद कर दिया है, समझ रहे हैं मेरी बात, आंतों ने पानी को वापस से शरीर में भेजना बंद कर दिया और आंतों ने हाथ जोड़ दिया आपके कि भैया हमसे काम ना होना, तुम देख लो अपना खुद देख लो, हम नहीं करेंगे ऐसे बकवास काम। कभी कभी कहता है कि दूध को दे दो, ए, हमसे नहीं होगा ऐसा काम, ढंग की चीजें खाओ, फ्रूट्स खाओ, अभी बताएंगे, अभी अभी पचा देंगे ना, फ्रूट्स खाओ, कोई रोटी सब्जी खाओ, क्या ये बर्गर पिज्जा टिक्की विक्की क्या लगा रखा है, ठीक है, क्योंकि जीभ को तो पसंद है लेकिन नीचे वाली किसी भी चीज को पसंद नहीं, पूरे शरीर को पसंद नहीं है। टिक्की पिज्जा बर्गर वर्गर ये सब चीज ऊपर पसंद है, बस इस वाले भाग को भी, टंग वाले भाग को, लेकिन यहां से नीचे कतई पसंद नहीं है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो लिवर जो है वो हमारे शरीर का सबसे बड़ा अंग है दोस्तों। लिवर के पास एक और बेहतरीन पावर है दोस्तों, ठीक है। लिवर के पास बेहतरीन पावर ये है दोस्तों कि लिवर को अगर आप काट भी देंगे ना, ठीक है, तो ये वापस से रीजनरेट हो जाता है। तो क्वेश्चन आ सकता है साथियों कि हमारे शरीर में कौन से ऑर्गन के पास रीजेनरेटिव पावर होती है, तो याद रखिएगा हमारे लिवर के पास रीजेनरेटिव पावर होती है गाइस, याद रखिएगा, ठीक।
तो कुछ छोटी और बड़ी चीजें जान लीजिए। ओवम याद रखिएगा, ओवम जो है वो हमारी बॉडी की, हमारे शरीर में, इंसानों में सब पाए जाने वाली सबसे बड़ी सेल है, याद रखिएगा। ओवम जो है हमारी ह्यूमन बॉडी की पाए जाने वाली सबसे बड़ी सेल है, लेकिन ये कहाँ पाई जाती है? सिर्फ फीमेल्स में पाई जाती है। दूसरा, it is single cell releases from ovary every month, है ना, एक ओवरी से हर महीने जो है रिलीज होती है, ठीक है। The size of each ovum is 0.1 mm in diameter, right, याद रखिएगा। वहीं अगर हम बात करूं तो जो सबसे बड़ी कोशिका है ना, वो याद रखिएगा उसी को जो है बेसिकली क्या करता है, एक सबसे स्मॉलेस्ट कोशिका फर्टिलाइज कर देती है, दैट इज स्पर्म, है ना। The smallest cell in the human body is sperm, जो कि मेल गैमीट के रूप में भी जाना जाता है। और स्पर्म का जो साइज होता है दैट इज 4 माइक्रोमीटर्स होता है दोस्तों। Sperm is 20 times smaller than ovum, है ना। स्पर्म से जो ओवम है वो 20 गुना बड़ी होती है साथ स्पर्म से, याद रखिएगा। Is that clear to everyone? Yes और नो? हाँ या ना? अगर क्लियर है तो यस सर लिख दीजिए फटाफट से। आगे बढ़ते हैं। पर्यावरण के अजैविक घटक कौन से हैं बताओ, इनमें से कौन से पर्यावरण के अजैविक घटक हैं? आसपास की वायु, जल, स्थल, इन ये सभी साथियों। हैप्पी रिपब्लिक डे जी एवरीवन, हैप्पी रिपब्लिक डे। मन लग रहा है पढ़ने में? जब पढ़ने में मन लगने लगे तो समझ जाओ कि अब जिंदगी सफल है हमारी। अमरीन अल्बर्ट, ओके, धीरे धीरे करके सब पुराने छात्र जो हैं सब मिलते जा रहे हैं, है ना, सबका वक्त बढ़िया चल रहा है। चलो आंसर करो, पर्यावरण के अजैविक घटक कौन से हैं? सराउंडिंग लैंड, तो यार अजैविक वो होते हैं जहां पे जानना हो, एयर में नहीं है, वाटर में नहीं है, लैंड में नहीं है। Yes, all of the above is the correct answer, very good, ठीक है। अच्छा, नेचुरल फाइबर चुनना है अब आप लोगों को। नेचुरल फाइबर जो हमें नेचर से मिलता है वो कौन सा फाइबर है? लिनन है, पॉलिस्टर है, रेयान है, नाइलॉन है। कम ऑन एवरीवन, चलिए थोड़ा जल्दी लेते हैं, थोड़ा फास्ट कर लेते हैं क्वेश्चंस को, है ना, क्योंकि हर एक छात्र पर टाइम भी है, है ना। यस, चलिए आंसर करिए, बहुत बढ़िया। KVS निकले तभी सफल है, आर्यव्रत सिंह सही कह रहे हो भाई, है ना। देखो यार, लाइनन का जो कपड़ा होता है वो बहुत नेचुरल है, बाकी पॉलिस्टर, रेयॉन, नाइलॉन सिक्स सिक्स ये सब के सब सिंथेटिक होते हैं या सेमी सिंथेटिक होते हैं, है ना। कैसे होते हैं साथियों? सिंथेटिक, सेमी सिंथेटिक। देखो तीन तरीके का हमारा फाइबर पाता है। पहला नेचुरल फाइबर जिसमें जूट शामिल है, है ना, सिल्क वॉर्म का सिल्क शामिल है, ये सब इस नेचर से मिल रहे हैं हमें, कहाँ से? प्रकृति से मिल रहे हैं। दूसरे सेमी सिंथेटिक, मिले नेचर से लेकिन हमने उसको थोड़ा बहुत ऐड कर लिया चीजों को थोड़ा टफनेस देने के लिए, वो है हमारा सेमी सिंथेटिक, ठीक है।
जैसे कि नायलॉन सिक्स सिक्स में हम यही करते हैं। लेकिन कुछ होते हैं प्रॉपरली सिंथेटिक, पॉलिस्टर, रेयान, इनको पूरी तरीके से लैब में तैयार किया जाता है साथियों, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। तो लिनन का कपड़ा आप लोग यहां पर देखिए, ठीक है, लिनन का कपड़ा जो है वो एक, एक ऐसा नेचुरल फाइबर है साथियों। नमीयुक्त वस्त्रों पर जो कि क्या लग जाती है, फफू, आ, कुछ नहीं, मैं नहीं बताऊं कुछ, नहीं, है ना, इंसेक्ट्स लग जाती है, है ना, मिल्ड्यू लग जाती है, यीस्ट लग जाती है, नन ऑफ the above. बताओ फटाफट से, देख रहे हो कैसे एकदम पलटी मारते हैं हमारी क्लास में सब लोग, ठीक है। सर आप KVS का रियल लेवल लाते हो सर, राजेश मंडल जी बहुत बहुत धन्यवाद भाई, ठीक है। बताओ तो नमी युक्त वस्त्र जो होते हैं, अब यार ये इसके लिए मेहनत लगती है राजेश जी, रोजाना बैठो, आपको तीसरी से बारहवीं तक की कक्षा की जो है क्वेश्चंस देखने हो, और आपको ये भी ध्यान में रखना है कि छह थीमों पर आधारित हो, फूड, शेल्टर, वाटर, ठीक है, ट्रैवल, इन्हीं पर आधारित क्वेश्चन हो, उससे बाहर का क्वेश्चन ना हो कुछ भी। तो वो क्वेश्चन बैठकर फिर बनाना, फिर कंटेंट लेकर आना आसान थोड़े ना है, बच्चों का गेम थोड़े ना है यार ये, ठीक है। तो नमी युक्त वस्त्रों पर जो है बेसिकली क्या लग जाती है, फफूंद लग जाती है, ठीक है, फफूंद लग जाती है, मेरे मुंह से निकल गई, अरे भैया मेरे मुंह से निकल गई वो, है ना, है ना, यस। तो फफूंद जो है वो लग जाती है, साथ ही वाइटिस होती है, कई बार कपड़ों को रख के देख लीजिए तो फफूंद लग जाएगी आप लोगों के जो है कपड़े उन पर दोस्तों। मधुमेह रोग, ओहो डायबिटीज, भारत सुबह सुबह चाय फूक रही है भारत में, है ना, महिलाएं देखो उठते ही एक कटोरा चाय लाओ भैया कटोरा, है ना, फिर पुरुष मांगते हैं बेड पर बेड टी। भारत में क्या चल रहा है, बेड टी चल रहा है पूरा। इस मतलब कुल मिलाकर सेहत को खराब करने की ना सारी चीजें भारत में चल रही हैं ए टू जेड, है ना। जैसे कि बेड टी भारत में चल रही है, ठीक है, डायबिटीज भारत में चल रहा है, खूब चल रहा है भारत में। कारण क्या आप समझिए ध्यान से। मधुमेह रोग, पहली बात तो इससे होता क्या क्या है समझ लो, ये बताओ भैया इससे होता क्या नहीं है, ठीक है। तो भैया इससे अंधापन होता एकदम होता है, ठीक, किडनी फेलियर होता है और हार्ट अटैक आता है, तीनों चीजें इससे होती है हमारे मधुमेह के कारण दोस्तों, याद रखिएगा। इससे आपको अंधापन भी हो सकता है, किडनी फेलियर भी हो सकती है, हार्ट अटैक भी आ सकता है। भैया मधुमेह डायबिटीज है ये, पर तब होगा जब आप बिल्कुल भी ख्याल नहीं रख रहे हैं। अब आपको मैं बताता हूं होता क्या है। डॉक्टर बोलते हैं कि भैया जो लेवल है ग्लूकोज का वो आपका 100 क्रॉस नहीं करना चाहिए, अदरवाइज हम आपको डायबिटिक कैटेगरी में डाल देंगे। मैं कहता हूं कि 120 तक भी ठीक है, राइट, मतलब डॉक्टर नहीं हूं मैं, लेकिन मैं कहता हूं कि ठीक है, चलेगा काम। अब ध्यान से समझो, डायबिटीज दो तरीके की होती है, एक टाइप वन और एक टाइप टू। कौन सी खतरनाक है साथियों? टाइप वन ज्यादा खतरनाक है, टाइप टू ये आपकी लाइफस्टाइल से जुड़ी हुई है, समझिए। टाइप वन जो है वो आपकी फैमिली हिस्ट्री की वजह से हो सकती है, ठीक है। टाइप वन डायबिटीज जो है वो ऐसा हो सकता है, मान के चलो आपके घर में किसी को भी था और जन्म से हो गया तो टाइप वन होगी, उसको ठीक नहीं किया जा सकता, कोई मेडिसिन नहीं है, कोई प्रिवेंशन नहीं है साथियों उसका, उसकी फिर एक ही चीज है, उसको कंट्रोल किया जा सकता है, ठीक है।
कंट्रोल कैसे किया जा सकता है? उसको कंट्रोल किया जा सकता है इंसुलिन दे देकर, लगातार उसको बचपन से लेकर आप इंसुलिन पे रखेंगे टाइप वन में, ठीक है। टाइप टू क्या है साथियों? टाइप टू काफी खतरनाक चीज है, ठीक है। देखो एक बार को जो है, जो ग्लूकोज के जो लेवल है वो अस्सी के आसपास आपके होने चाहिए, राइट, तो अच्छे रहते हैं, अच्छे माने जाते हैं अगर अस्सी के आसपास आप रखते हैं। टाइप टू क्या है आप समझिए। आपके शरीर में, आपके शरीर में साथियों ग्लूकोज का होता क्या है, कोशिकाएं लेती है, मानते हो नहीं मानते हो सब लोग? भाई हमारे शरीर में, वन सेकेंड, ये क्या हो गया इसको, हाँ, हमारे शरीर में, हमारे, हमारी बॉडी में ग्लूकोज का होता क्या है, कोशिकाएं लेती हैं। ये कोशिका है। अब ये भाई साहब क्या थे, है ना, ये भाई साहब इनको ना, इनको ये भाई साहब हैं, ये इनकी कोशिका है, ठीक है। मैं इनकी हालत बताता हूं, ठीक है। और हम बात करें किस किस की, टाइप टू डायबिटीज की, ठीक है, समझिए ध्यान से। ये कोशिका है और ये इन भाई साहब की कोशिका है। भाई साहब दिखने में पतलू बेशक हैं लेकिन खाने में एक नंबर है, ठीक है। रोटी मिलती है चार, चार रोटियों में खूब सारा ग्लूकोज है ना, रोटियों में भी ग्लूकोज होता है, सब्जी खाई सब्जी में भी ग्लूकोज है ना। एक और चीज मैं आप लोगों को बता दूं दोस्तों, ठीक है, फिर यही नहीं रुकते, ये कहते हैं कि लास्ट में ना खाना खाए डेजर्ट चाहिए, डेजर्ट में चार गुलाब जामुन ठूस लिए, मतलब जितनी शुगर पूरे दिन में चाहिए थी उतनी शुगर उन्होंने सिर्फ चार गुलाब जामुन में ले लिए। जितना ग्लूकोज इन्हें चाहिए था चार गुलाब जामुन में ले लिया। और ऐसा भोजन ये भाई साहब कर रहे हैं दिन में चार बार, ठीक है। तो ग्लूकोज की मात्रा कितनी लेनी चाहिए थी? ग्लूकोज की मात्रा लेनी चाहिए थी आ, बस चार रोटी खा लेते थोड़े बहुत, ठीक है, तो चार गुना मतलब सोलह गुना खाना अब ये ज्यादा खा रहे हैं। अब लगातार कोशिका को शुगर मिल रही है, है ना, बाहर आके शुगर वेट करती रहती है कोशिका का, ये कोशिका है इसका शुगर, क्योंकि वो लगातार खाए जा रहा है भाई साहब, है ना, तो खून में ही तो जाएगी शुगर, कहीं और थोड़े ना जाएगी। ये शुगर खाए जा रहा है, खाए जा रहा है, रुक ही नहीं रहा है ना, ये खाए जा रहा है, बाहर वेट कर रही है शुगर। मतलब कोशिका क्या यूज कर लिए, कोशिका कहेगी अरे भैया अब नहीं चाहिए, शुगर वेट कर रही है, ना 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 चाहिए तुझे, देखो खा रहा है ऊपर, वो इसीलिए खा रहा है, उससे जरूरत पड़ सकती है कभी भी। कोशिका कह रही है कर तो रही ना है कुछ काम, मुझे जरूरत तो तब पड़े जब ये कुछ काम करे, है ना, ये भागता नहीं दौड़ता नहीं, बेड पे पड़ा रहता पूरा दिन, अब मैं कहां, मैं मुझे मुझे नहीं खाना। कोशिका तो इस बात को जानती है ना कि मुझे नहीं खाना, कोशिका जानती है इस बात को, लेकिन ये भाई साहब ऊपर से खाए जा रहे हैं। तो कोशिका क्या करेगी, जब बार बार ये ग्लूकोज अंदर जाने की कोशिश करे, कोशिश करेगा तो कोशिका बाहर एक लेयर लगा देगी, प्रोटेक्टिव लेयर लगा देती है, है ना, और ये कोशिकाओं के ऊपर आने लगती है। ये प्रोटेक्टिव लेयर कोशिकाओं के ऊपर आने लगती है, तो उससे क्या है कि आपकी कोशिका के अंदर ही नहीं जा पाता ग्लूकोज।
ठीक है, अब आपकी कोशिकाओं के अंदर ही ग्लूकोज नहीं जा पा रहा है, ठीक है। अब जो कोशिकाओं के अंदर ग्लूकोज नहीं जा पा रहा है तो क्या हो रहा है, थकान रह रही है, ऐसे बैठे बैठे थकान हो रही है। क्यों? क्योंकि अब पहले तो, पहले तो तुमने उसकी बुरी आदत बनाई कोशिका की, अब इसको बैठे बैठे भी थकान हो रही है। हम्म? क्यों? क्योंकि कोशिका के अंदर ग्लूकोज ही नहीं जा पा रहा है, क्योंकि उसके तो अगेंस्ट इसने प्रोटेक्टिव लेयर लगा दी ना कोशिकाओं ने। अब देखो लाइफस्टाइल बदलने से होता क्या है, जब आप भागना दौड़ना शुरू करते हैं तो स्टार्टिंग में इसको कोशिका को नीड पड़ने लगती है, अरे यार ग्लूकोज चाहिए, ठीक है, हटाओ थोड़ी सी लेयर, थोड़ी सी लेयर खुलती है पहले तो थोड़ा ग्लूकोज आता है, लेकिन धीरे धीरे करके जैसे जैसे आप भागते दौड़ते हैं, भागते दौड़ते हैं, आप एक्सरसाइज करते हैं, आप रेगुलरली एक्टिव रहते हैं, तो इसी कोशिका को ज्यादा ग्लूकोज की डिमांड होती है और आप खाना उधर से आप क्या कर रहे हैं, खाना कम कर रहे हैं ग्लूकोज का, आप, आप क्या कर रहे हैं, आप, आप, आप अपने शुगर का इंटेक कम कर दिया और लगातार तो कोशिका के बाहर जो लेयर चढ़ी थी वो लेयर हट जाती है और इस तरीके से टाइप टू डायबिटीज कंट्रोल आ जाती है, एकदम नॉर्मल हो जाती है, जैसे इंसान पहले था वैसा हो जाता है, हेल्दी हो जाता है वापस से। तो type two diabetes is related to किससे साथियों, it is related to lifestyle and type one diabetes is related to, uh, family history और आई कैन से दैट ये जन्म से हो सकती है, ठीक है। ये जनरली आपको 45 साल के बाद मिलेगी क्योंकि ले लोग बच्चे के जो है खेलते वेलते कम है, है ना, लोग जो है। आगे बढ़ते हैं, निम्न में से जारवा जनजाति का क्षेत्र कौन सा है, बताओ। इनमें से जारवा जनजाति का क्षेत्र कौन सा है साथियों? लाइक कर दो सर प्लीज, आपको आ, कोई आपके लिए इतना एफर्ट्स लगा, लाइक कर दो सर प्लीज, आपके लिए कोई एफर्ट लगा रहा है सर, अच्छा करते हैं क्लास में। अरे ठीक है, थैंक यू सो मच यार, आप लोग समझते हैं ना इस बात को, मेरे लिए वही काफ़ी। आप लोग ये समझते हैं ना कि मैं एफर्ट डाल रहा हूँ, पढ़ा रहा हूँ, तो वही काफ़ी मेरे लिए। मेरे को कुछ ज़्यादा मतलब इतना रहता नहीं है कि लाइक मैं नंबर वन टीचर बन जाऊँ <laughs> देश दुनिया का, है ना। छोटी सा, छोटा सा दिल है, छोटी सी आशा, मस्ती भरे मन की छोटी सी अभिलाषा है। चलो तो सही आंसर क्या है, जारवा जनजाति का कौन सा क्षेत्र, याद रखिएगा अंडमान में पाई जाती है साथियों। ये जारवा जनजाति जो है ना बहुत खतरनाक जनजाति है। अंडमान द्वीपों में, अंडमान द्वीपों में इस जारवा जनजाति के पास इंसान नहीं जा सकता, ये आने भी नहीं देते, मौत मार देते, खत्म कर देते हैं। इनको पसंद नहीं है किसी का आना जाना। भाई साहब माफ करना, मैं बात कर रहा हूँ आपके बारे में, नहीं नहीं इधर मत देखो, मैं पहले बता रहा हूँ, मेरे को कुछ, मैं आपसे मतलब ही नहीं है मेरे को, मैं, मैं बता रहा हूँ क्लास करने के बाद मैं बोलूंगा ही नहीं जारवा जनजाति, मैं बोलूंगा नाम भी नहीं लूंगा, बस बहुत खतरनाक है भाई साहब, सीधा तीर मारते खत्म। अभी गए थे एक, एक अंडमान में, इनसे बातचीत करने के लिए फौज भी नहीं जाती वहां पर, है ना, इनको डिस्टर्ब ही नहीं करते, डीएनडी लगाते हैं, डीएनडी लगा के रखते हैं ये चारों ओर अपने, डू नॉट डिस्टर्ब, हमें डिस्टर्ब मत करो, मैं पहले बता रहा हूँ, ठीक है, वरना सीधा भैया खत्म कर देंगे हमें, हमारे सामने कोई मिलिट्री विलिट्री नहीं चलेगी। और इतने तेज हैं ये पेड़ों पे शू शा शू शू ऐसे दौड़ते हैं और इनकी आवाज और है दोस्तों, ठीक है, याद रखिएगा इनकी आवाज और है अलग लेवल पर आ, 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 जो है अलग अलग एफर्ट से आवाज और निकालते हैं दोस्तों, ठीक है। आगे बढ़ते हैं भाई साहब, माफ करना, अब नहीं करेंगे चर्चा। अच्छा, उर्वरकों में ना यार एनपीके होता है, तीन तत्व बहुत फेमस तत्व और खूब सारे डाले जाते हैं, वो कौन से हैं साथियों बताइए फटाफट से, बताओ। उर्वरकों में एनपीके का क्या अर्थ है साथियों? Nitrogen, phosphorus, potassium, nitrogen, phosphorus, krypton, sodium, phosphate, potassium या फिर नियान, पोटेशियम, कैल्शियम। चलिए, yes correct answer is nitrogen, phosphorus, potassium, ठीक है। देखो यार एनपीके का मतलब है नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम। देखो यार हमारे प्लांट्स को ना तीन चीजों की बेहद जरूरत होती है, सबसे ज्यादा तो नाइट्रोजन की, क्योंकि खाद वगैरह जो है वो उसी से और डेवलपमेंट में काफी काम आता है। अगर नाइट्रोजन की एब्सेंस होगी तो वही कीट भक्षी पौधे बनना स्टार्ट हो जाते हैं, है ना। फास्फोरस जो है वो हमारी बॉडी जो कोशिकाओं के जो सेल डिवीजन होता है उसमें काफ़ी मदद करता है फास्फोरस। और पोटेशियम जो है वो लेंथ बढ़ाने में काफ़ी हेल्पफुल रहता है। कोई भी प्लांट को यार सबसे शुरू में उसको अपनी लेंथ बढ़ानी रहती है, बीज से अंकुरण होने में काफ़ी हेल्प करता है साथियों पोटेशियम, ठीक है, याद रखिएगा। एनपीके। हम अपनी ऊर्जा कैसे बचा सकते हैं, ये बड़ा क्वेश्चन है। और हमारे छात्र जो हैं वो चाहते हैं, बहुत सारे बच्चे करते हैं मेरे, है ना, मेरे जितने भी स्टूडेंट्स हैं बहुत सारे आ, वो ऐसा करते हैं, ऊर्जा बचाने की कोशिश करते हैं कि ना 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 थक ना जाए कहीं भी, है ना, ना ना वहाँ नहीं जा रहा मैं, बहुत थक गया। अरे भैया कभी नहीं थकते हो, समझ रहे हो मेरी बात। इंसान थकता कहाँ से? तुम्हें क्या लगता है तुम बैठे बैठे पढ़ना स्टार्ट करते हो तो तुम थक जाते हो? नहीं यार, तुम समझते नहीं हो तुम्हारे अंदर कितनी शक्ति है। तुम समझो इस ह्यूमन इंसान के अंदर ना ये जो ये जो ब्रेन है, ये जो जो पावर है, इसके अंदर कितनी पावर है, उसको तुम पहचानो। तुमको क्या लगता है ये थक गया? नहीं, मन थका है तुम्हारा, शरीर नहीं थकता कभी भी, दिमाग थकता है। अगर तुमको रात को नींद आ रही है तो शरीर की नींद नहीं है वो, वो दिमाग की है, क्योंकि तुम उतनी कोई एक्सरसाइज नहीं कर रहे। तुम अगर 12 घंटा भी पूरे दिन यूँ यूँ करते रहो ना तो भी नहीं थकोगे। हाँ शुरू में लगेगा थकान, लेकिन आदत में आ जाएगा यूँ यूँ करना। 12 घंटा भी अगर 12 घंटा यूँ यूँ करने लगे ना तो 12 घंटा यूँ कर, करते रहे तो भी नहीं थकोगे, मैं सच बता रहा हूँ, ठीक है। क्योंकि ये सब फिर दिमाग कहेगा अरे ओ बहुत देर हो गई, तुझे पता तू 12 घंटा से ऐसे कर रहा, रुक जा अब। हाँ दिमाग रोक लेगा। कैसे बचा सकते हो? तो देखो अपने हाथों और पांवों को बहुत कम चलाकर, जल्दी जल्दी चलाकर, जितना हो सके उतना झुककर, एक दिन में हमें जितना काम कर सकते हो उतना काम करके ना भैया। हाथ ही मत चलाओ, हाथ पर चलाओ मत। मम्मी कहे बेटा खाना ला दे, मम्मी खाना ला दो, क्यों तेरे पैर नहीं है? हैं पर चलाने नहीं है, ऊर्जा बचानी है, हैं? हाथ पैर नहीं चलने चाहिए बिल्कुल भी, ऐसे कर दो, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं।
किस रोग में मच्छर द्वारा संचारित रोगाणु के कारण लसिका वाहिनी में दीर्घकालिक शोथ उत्पन्न होता है? इंग्लिश में बात करूं तो in which disease does the mosquito transmitted pathogen cause chronic inflammation of lymphatic vessels. हमारे जो लिम्फेटिक वेजल्स है उसमें क्रॉनिक लंबे समय तक के लिए इन्फ्लेमेशन कौन से रोग में कर सकता है? ये मच्छर द्वारा होता है और ये रोगाणु है। बताओ फटाफट से, कम ऑन एवरीवन। अच्छा, मैं आप लोगों को एक और चीज बताना चाहूंगा गाइस। देखो, तुम कभी म्यूजिक पे तुम लोगों ने डांस किया है? कितनी देर डांस कर लेते हो तुम? सोच के देखो, बिना म्यूजिक के तुमसे कोई कोई डांस करो, तारा रा तारा रा, थक जाओगे, थोड़ी देर में लगेगा अरे थकान हो गई, लेकिन म्यूजिक बजा दो जोर जोर से, है ना, फिर नाच कर देखो, पूरा दिन डांस कर सकते हो। मानते नहीं मानते? पूरा दिन डांस कर सकते हो। तो यस, याद रखिएगा, एलिफेंटाइटिस में जो है वो काफी लंबे समय तक जा, याद रखिएगा ये काम करता है साथ ही वॉर्म से होता है बेसिकली, है ना। देखो एलिफेंटाइटिस में होता क्या है साथियों, जो वॉर्म होता है एक पैरासाइट होता है, ठीक है, यह कोशिकाओं को खाता है और जब कोशिकाएं खाता है तो इन्फ्लेमेशन हो जाता है। इन्फ्लेमेशन का मतलब सूजन आ जाना, है ना। कभी भी वर्ड सुनते हो, आपने सुना होगा कि यार इसके अंदर ना एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टी है। तो एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टी अच्छी कैसे होती है, मैं समझाऊंगा एक उदाहरण के तौर पर, ठीक। पहली बात तो ये तो है ही, मतलब जो इन्फ्लेमेशन जो दिख रही है ये तो वो इन्फ्लेमेशन है जिसे आप रियल वर्ल्ड में महसूस कर पाए। भाई इसका एक नॉर्मल पैर ये है और एक ये वाला पैर है जिसपे मच्छर काट गया ये वाला, और ढेर सारा हो गया है। इसकी बहुत अच्छी दवा अब तो आ गई है एलिफेंटाइटिस की, हाथी पांव बोलते हैं इसे हिंदी में, ठीक है। अब अच्छी दवा आ गई और अच्छी दवा का नाम भी याद रखना जरूरी है, ठीक है। क्या है अच्छी दवा का नाम? That is DEC, diethyl carbamazine, याद रखिएगा साथियों, ठीक है। तो ये हमारी जो डैक जो है वो अब हमारे इसके इलाज के लिए करती है। एंटी इन्फ्लेमेशन क्या होता है साथियों? इन्फ्लेमेशन समझिए यार, ये मान के चलो आपके दिल की धड़कन की एक वेजल है, है ना, जो खून जा रहा है ये दिल के, दिल को जा रहा है ताकि दिल काम कर सके प्रॉपरली, है ना। ये दिल को जा रहा है, मतलब दिल से नहीं जा रहा है, दिल को जा रहा है, समझ रहे हैं? दिल से नहीं जा रहा है कहीं भी, ये दिल को जा रहा है ताकि दिल काम कर पाए प्रॉपरली। भाई आप बताओ, तुम लोगों को कोई काम करना है, तुमको करना है तो तुमको भी करने के लिए ऊर्जा चाहिए ना, तो हार्ट को तो पूरा दिन है ना, तो हार्ट को भी तो ऊर्जा चाहिए। एग्जैक्टली वो यहीं से ऊर्जा लेता है, ठीक है। तो ये जो आप देख रहे हैं बेसिकली, अब इन्फ्लेमेशन आएगी तो ये सूजन आती चली जाती है इस तरीके से। अब एरिया कम हो गया, अब कम एरिया से अगर मान के चलो बहने लगे ब्लड तो दिक्कत होगी, तकलीफ होगी आगे।
कीट के मोल्टिंग हार्मोन को किस रूप में जाना जाता है? मोल्टिंग हार्मोन। आपने सांप देखा है? सांप, सांप कांचनी छोड़ देता है, है ना, हिंदी में बात करूं तो ठीक है, सांप कांचनी छोड़ देता है, सुना है आप लोगों ने? कांचनी छोड़ने का मतलब क्या होता है? मतलब वो अपनी स्किन छोड़ देता है, है ना, वो एक हार्मोन की वजह से छोड़ता है, याद रखिएगा दोस्तों, ठीक है, ठीक है, किसकी वजह से छोड़ता है? वो एक हार्मोन की वजह से छोड़ता है, ठीक है, ठीक। सर प्लीज CTET का क्लास प्रतिदिन कराइए, मेरा पेपर है तीन फरवरी को। उत्कर्ष तुम पेपर पास करके आ रहे हो, मैंने पिछले इतने साल से लगातार CTET की क्लासेस पढ़ाई हैं, पास कर लोगे पेपर, क्यों टेंशन लेते हो, घबराओ मत, ठीक है। यस, तो करेक्ट आंसर इज इक्डिसोन, है ना, याद रखिएगा ecdysone is the correct answer दोस्तों। बहुत बढ़िया, जो सी आंसर कर रहे हैं भैया, इंसुलिन कहां से हो गया? इंसुलिन, इंसुलिन शुगर कंट्रोल करता है, इंसुलिन कैसे आंसर कर रहे हो? पहला सही है, दैट इज इक्सिडोन, है ना, ए पलटी मारो, पलटी पलटू रामो, ठीक है। ये देखो, ओ भाई साहब, आए, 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 ना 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 ना, गुस्सा नहीं करेंगे बिल्कुल भी। हाँ इधर से देखते हैं, मैं उधर जा रहा हूँ, बाय बाय। ये सांप देख रहे हैं तो सांप ने अपनी स्किन को उतारा, राइट, मोल्टिंग की है इसने अपनी, है ना, तो ये moulting of, moulting of skin देख रहे हैं, तो एक्सिडोन हार्मोन की वजह से। वैसे कीट कर पाते हैं, कीट भी अपनी इसी तरीके से स्किन छोड़ देते हैं, मोल्टिंग कर पाते हैं साथियों, ऐसे बहुत सारे जानवर कर पाते हैं भाई साहब। अ, हाँ आगे बढ़, ओ, नहीं नहीं नहीं, मैं आगे चल, हाँ ठीक है। इनमें से कौन सी एक बिना डंक वाली मधुमक्खी है बताओ? इनमें से ऐसी कौन सी है जो बिना डंक, ऐसी मक्खी जिसका डंक ही नहीं होता साथियों, काट भी ले तो कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। नागिन केंचुए रिलीव करती है नागिन सीरियल में, तुम्हारा तो हो लिया बेटा पेपर पास। जब तुम्हें इतनी याद है कि नागिन सीरियल में क्या हो रहा है तो तुम तो पढ़ ली। अच्छा, इनमें से कौन कौन सा है जो बिग बॉस देखता है आप में से? मैं बता रहा हूं किसी के घर में क्या चल रहा है, भारत के युवाओं के पास समय कितना है। नागिन जैसे सीरियल चल रहे हैं, जब पता है कि आदमी नागिन नहीं बन सकता, नागिन आदमी नहीं बन सकता, कहां आदमी हम्म, वर्टिब्रेट, ठीक है, उसमें भी फिर वो मैमल, कहां सांप वर्टिब्रेट और वो सरीसृप। मतलब इनका कहना है, मतलब नागिन पिक्चर्स जैसे वो चीजें, उनका कहना है कि भैया एक मैमल सरीसृप बन सकता है। जय हो प्रभु, ठीक है। और इतना ही फिर वो आईक्यू लेवल भी उतना ही कर देते हैं वो लोग, ठीक है। उनसे कभी पूछेगा ना, कभी मतलब महिलाओं से पूछेगा, मतलब देखती हैं जो महिलाएं, उनसे पूछेगा, ऐसा हो जाता, हाँ इच्छाधारी नाग होते हैं, अच्छा, हम्म, और, अ, मार्स पे घर बन सकता है ना, सब झूठ की बात है।
समझ रहे हैं मेरी बात? वो सब वो सब झूठ की बात है, पर हाँ इच्छाधारी नाग होते हैं। हाँ। ठीक, आगे बढ़ते हैं। मेलीपोना, ठीक है, मेलीपोना याद रखिएगा, बिना डंक वाली दिखा भी देता हूँ, ये रही, ठीक है। मधुमक्खियों के बारे में जो खास बात यह है कि याद रखिएगा, मधुमक्खियां जो है वो बेसिकली छत्ते में रहती हैं। नर मधुमक्खी कुछ काम नहीं करते, फीमेल मधुमक्खी जो होती हैं उसमें ज़्यादातर जो है वो श्रमिक होती हैं। एक रानी मधुमक्खी होती है जिसका काम अंडे सेकने का होता है। अगर किसी छत्ते में मान के चलिए रानी मधुमक्खी नहीं होगी तो जितने भी जो मधुमक्खियां होंगी वो सब मेल ड्रोन पैदा हो जाएंगी, क्योंकि उनके अंडे नहीं सेकेंगे, और अंडे नहीं सेकेंगे तो फीमेल नहीं बन पाएगी, तो सब के सब मेल ड्रोन पैदा होते हैं, ठीक है, किसी भी छत्ते में अगर रानी मधुमक्खी ना हो तो। सर आपने देखा है ना डीएम भैया, मैं इन सब चीज़ों को नहीं देखता है, इन बकवास चीज़ों को, ठीक है। फाइलेरिया रोग का वाहक क्या है? मैं अगर देखो, मेरे को ये लगता है अगर मैं टीवी में एक घंटे दे रहा हूँ तो क्या देखने में दूँ? कुछ अच्छी चीज़ें देखूंगा मैं एक घंटे में, कोई मूवी देखूंगा, कैसी मूवी देखूंगा? साईफाई की मूवी देखूंगा, जैसे कि टाइम लैप्स, टाइम ट्रेवल, उसमें कुछ तो समझ में आएगा ना कि अच्छा ऐसे डिजी एंट्री लगा के हम लोग टाइम ट्रेवल करते हैं, मतलब एक टूल है डिजी एंट्री, ये सब चीज़ों का वर्ड, कुछ मीनिंग तो पता चलेगा ना। उसमें क्या नागिन नाग, उसमें फिर वो चल रही है सास बहू की साजिश, क्या यार। क्यूलेक्स मॉस्किटो, अपना आईक्यू लेवल थोड़े ना घटा लेना है, है ना। जैसे भाई जैसे माहौल में आप लोग रहते हैं वैसे तो आप हो जाते हैं। अगर मैं वैसे माहौल में रहूंगा मेरा आईक्यू लेवल वैसे ही हो जाएगा, वही सास बहू और साजिश वाला और घर परिवारों में पूरा ठूठास करके राजनीति करने वाला, वो हमारे बस की नहीं है भैया, ठीक है। तो फाइलेरिया रोग याद रखिएगा क्यूलेक्स मॉस्किटो की वजह से होता है दोस्तों। यहाँ पर आप देख सकते हैं क्यूलेक्स मॉस्किटो। अगला, मधुमक्खी किस परिवार से बिलोंग करती है? बताओ फटाफट से, मक्खी किस परिवार से बिलोंग करती है? देख रहे हो ये सब पशु पक्षियों से क्वेश्चन है जो आ रहे हैं, है ना, एनिमल से क्वेश्चन है, कीटों से क्वेश्चन है, लेकिन थोड़े डिफिकल्ट है, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, सही आंसर है एपिडी, है ना, एपिडी इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। एपिडी पूरे कीटों वाला होता है, भग जाओ बता रहा हूं, हाँ मेरे को काटने की जरूरत नहीं है। सफेद मधुमक्खी, सॉरी मक्खी, माफ कीजिएगा, सफेद मक्खी का नाम क्या? अच्छा सफेद मक्खी की वजह से कौन सा रोग होता है बताओ फटाफट से, कम ऑन एवरीवन। सफेद मक्खी की वजह से कौन सा रोग होता है ये भी बताइए। और भैया सब लोगों से रिक्वेस्ट है, जाते जाते एक काम कर जाना, लाइक का बटन दबा जाना, ये मेरे ऊपर एहसान हो जाएगा आप लोगों का, ठीक है। तो यस याद रखिएगा बेमिसिया ताबासी, है ना, बेमिसिया ताबासी जो है वो इसका नाम है, तबाही ला देते भाई साहब ये, है ना। अच्छा चलो भैया स्तंभों को मिलाओ, एक आसान क्वेश्चन भी दे देते हैं लाडलों को, ठीक है। डिस्कवरी देखती हूँ सर, याद रखने का बस तरीका बताया था आपने, खुद को सीरियल बना दी डाला इतनी स्पीच देकर।
अरे नहीं, मैंने तुमसे नहीं कहा, ठीक है, टेंशन ना लो, वो मजाक है। क्लास में जब ऐसे छोटे मोटे मजाक किए जाए तो हंस दिया करो। मैं होता और मेरे टीचर मेरी बेइज्जती मार दिया करते थे तो मैं हंस जाया करता था, हाँ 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 कैसी बात कर रहे हो गुरुजी, हम्म, हाँ, सही कह रहे हो। मैं तो और इवन ही बोल देता कि हाँ सही कह रहे हो सर, एकदम ऐसे ही करता हूँ। अरे म-, यही फर्क होता है, थोड़ा मुस्कुराओ। मैंने जब मजाक किया तो मैं पता है कि सर जी मजाक कर रहे हैं यहाँ पर, तो मुस्कुरा दो। ऐसे गुस्सा वाला क्यों भेज रहे हो ऐसे? आपने तो पूरा सीरियल बना डाला। नहीं भैया, मैंने मजाक किया है, जस्ट ऐसे ही मजाक किया, ठीक है। चलो तो बताओ, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, खनिज, उधर बताओ, मेल मिलान करो सही से। महिला के डर से भैया गुस्से, मतलब महिला का गुस्से से डर लगता है, पता नहीं कब किस मोड़ पे मिल जाए, है ना, पता नहीं किस मोड़ पे जाके कोई महिला मिल जाए और कितने सब पुराने साल क्लास का बदला वो ले जाए, हैं। चलो तो सही आंसर क्या है? दैट इज यस। लड़के तो फिर भी समझ जाएँगे, है ना। कार्बोहाइड्रेट देखो, चावल आलू से कार्बोहाइड्रेट मिलेगी, कोई डाउट ही नहीं रह गया है दोस्तों। मांस अंडे से प्रोटीन मिल जाएगा, ठीक, कोई डाउट नहीं रह गया। तेल मक्खन घी से भैया वसा मिल जाएगी, कोई डाउट नहीं रह गया। और खनिज लवण हमारे फसल और सब्जियों से मिल जाएँगे। Is that clear to okay, yes और नो? हाँ या ना? सब लोग लिखेंगे यस सर, एक बार सब लोग लिखेंगे यस सर फटाफट से, सो दैट का ये अंडरस्टैंड कि हाँ भैया ये समझ में आया, एकदम माथे में घुस गया, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला रैबो। ओहो हो भैया, एक शेल्टर नाम का टॉपिक है नहीं है तुम्हारे सिलेबस में, वहाँ से क्वेश्चन है, बताओ फटाफट से, ठीक है। रैबो के बारे में कथन गलत, चयन कथन का चयन कीजिए। कोयल के बारे में एक बार बता दीजिए। कोयल जो है वो बढ़िया है, काफ़ी अच्छी बात है, कोयल के घोंसले में रहती है, ठीक है, कोयल से घोंसला बनवाती है, उसी से अंडे सिकवाती है, फिर धोखा देकर उड़ जाती है। कोयल बेचारा, कोवा बेचारा परेशान होकर टॉप पे चला जाता है, पेड़ के शीर्ष पे, ठीक। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए, रेबो क्या है? यस, याद रखिएगा टेंट हाउस है, ठीक है, और जमीन के निचले हिस्से में लगाए जाते हैं, ठीक। अब इसमें थोड़ा सा यार ये तो गलत है यार, ऑप्शंस गलत नहीं लग रहे तुम्हें, क्यों? क्योंकि यार वो कॉनिकल भी होते हैं, बिल्कुल शंकु आकार के होते हैं, एकदम ठीक बात कही है इसमें। Yes they are also made of और सियाक, ठीक है, ये भी बात सही है। तीसरा भी सही है, लेकिन चौथा गलत। तो ये ए बी सी तीनों सही होने चाहिए थे ना, क्या क्वेश्चन गलत है? क्वेश्चन गलत है, ठीक है, क्वेश्चन स्किप करेंगे अपन लोग। ये रहे भैया एक रेबो देख लो, रेबो कौन बनाती? चांगप्पा जनजाति बनाती, याद रखिएगा। अच्छा इसी बात पर यह बता दो, कौन सी ऐसी जनजाति है जो पेड़ों पर अपने घर बनाती है? कम ऑन, हाँ याद रखिएगा, लद्दाख की चांगप्पा जनजाति तो ये बनाती है, और एस्किमोज जो है वो इग्लू जैसे घरों में रहते हैं, इग्लू के घर बना के रहते हैं एस्किमोज। कश्मीर में घरों और दीवारों पर खूबसूरत चाप लगी होती है, उसको क्या कहते हैं?
आप गलत हैं, मैं गलत नहीं हूं कार्तिक जी, क्वेश्चन गलत है, है ना। एक है कि आप गलत है भैया, मुझे गलत मत साबित करो, ठीक है। चलो मैं तो ठीक ही हूं, है ना। कश्मीर में घरों में दरवाजों और खिड़कियों पर खूबसूरत चाप क्या कहलाती है? मैंने कई बार आप लोगों को बताया है कि याद रखिएगा, दैट इज मेहराब। जब खिड़कियों की बात आ जाए तो मेहराब, है ना। छतों की बात होती और बात की जाती कि मशहूर कलाकारी तो खत्म बंद है, छतों पर खत्म बंद और खिड़कियों पर मेहराब, साथियों याद करिएगा। ठीक सर, क्वेश्चन ठीक से रीड कीजिए। चलो मैं दोबारा रीड कर लेता हूँ। रेबो के बारे में कथन गए, अच्छा गलत पूछा, फिर ठीक है, फिर ठीक है, ठीक है, हाँ हाँ हाँ, उस ऑप्शन में अगर हम बात करें गलत पूछा तो फिर ठीक है दोस्तों, ठीक। चलिए, इनमें से दरवाजों और खिड़कियों पर खूबसूरत चाप, ठीक, फिर तो चौथा भी ठीक होना चाहिए। देयर इज एन ओपनिंग, मैंने पढ़ा ही नहीं। Tent in the let out to चूल्हा, हाँ बिल्कुल होता है, ये रहा चूल्हा को बाहर ले जाने के लिए ओपनिंग होती है, बिल्कुल होती है, ठीक है, तो चौथा भी ठीक होगा, ठीक है। मेरे को लगा ए बी सी डी आना चाहिए, ठीक है बिल्कुल। तीसरा गलत है, to put out on a lower part of the ground, the tent is put out on a lower part of ground है। तंबू को जमीन के निचले हिस्से में लगाया जाता है, तंबू को जमीन के निचले हिस्से में लगाया जाता है, नहीं यार तंबू तो ऊपर रहता है, ये रहा ऊपर है, पता नहीं, ठीक है। चलिए देखते हैं आगे। तो ये रहा भैया मेहराब और खत्मबंद छतों पर होता है। झूम खेती और लॉटरी के खेतियों में क्या समानता है दोस्तों, बताइए फटाफट से। अच्छा आपने ये नहीं बताया, आप लोगों ने ये नहीं बताया मेरे को एक क्वेश्चन जो मैंने पूछा था वो ये पूछा था मैंने कि कौन से ऐसे जनजाति है जो पेड़ पर अपना घर बनाती है, बताओ फटाफट से। पिग्मी जनजाति, याद रखिएगा, कौन सी जनजाति? पिग्मी जनजाति, हाँ कौन सी जनजाति? पिग्मी जनजाति, ठीक है, ठीक है, पिग्मी जनजाति। झूम खेती और लॉटरी में क्या समानता है? यस, दोनों में भूमि किसी विशेष परिवार की नहीं होती साथियों, याद रखिएगा। दोनों में भूमि, लॉटरी में भी, झूम की खेती में भी कुछ लोग करते हैं फिर आगे बढ़ जाते हैं, खाना बदोश होते हैं जनरली। लॉटरी खेती आप जानते हैं साथियों, लॉटरी से होती है और फिर पूरा पूरे गांव की जो लिए खेती जो है उस उनको ही करनी होती है दोस्तों, ठीक। आगे बढ़ते हैं, गुजरात में उगाई जाने वाली मुख्य फसल क्या है? हेलो, ए भाई साहब वैसे परेशान है, कहीं अब तकलीफ दे रहे हो। चलिए यस, तो दैट इज बाजरा। गुजरात में देखो यार, कपड़ों के लिए तो कपास, ठीक है, और खाने के लिए बाजरा बहुत उगाया जाता है। बाजरा वहां की मुख्य फसल है, याद रखिएगा।
ओजोन छिद्र किससे रिलेटेड है? कम ऑन एवरीवन बताइए, ozone holes are related to what? एक बार सब लोग जितने भी लाडले मित्र हैं वो लाइक का बटन दबा दो, एक एक लाइक आप लोगों का कीमती है दोस्तों, ठीक है। यस, सही आंसर है that is decrease in thickness, है ना, समताप मंडल की ओजोन परत की मोटाई से साथियों। तो ये आज एक क्वेश्चन एक गलत हुआ मेरे से, ठीक है, I am really really sorry for that, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन मैं दिखाना चाहूंगा, ये वाला क्वेश्चन बिकॉज इसमें गलत पूछा था, मेरा ध्यान यहाँ नहीं गया, ठीक है। सो ये क्वेश्चन दोबारा ठीक कर लीजिए। Yes, tent house is put on lower part of ground, ये बात गलत है, बाकी ये सारी चीजें ठीक लिखी हैं यहाँ पर, है ना। यस, कॉनिकल होते हैं, मैंने बताया था कि ये ठीक होता है, याक के बनाए जाते हैं, बिल्कुल सही बात है। और एक चूल्हा निकालने के लिए ऊपर धुआं भी छोड़ा जाता है, जगह छोड़ी जाती है। लद्दाख की चंगप्पा जनजाति बनाती है, रैबो कहती है। और लद्दाख की चंगप्पा जनजाति से रिलेटेड एक और क्वेश्चन जो आ सकता है वो ये है साथियों कि ये कौन सी बकरियां पालते हैं, पश्मीना बकरियां पालते हैं, कौन सी जगह पर रखते हैं उन पश्मीना बकरियों को, याद रखिएगा ये लेखा बोलते हैं उस जगह पर जहां पर पश्मीना बकरियों को पाला जाता है। पश्मीना बकरियों के जो बाल होते हैं वो ह्यूमन बाल से साथियों वन सिक्स्थ होते हैं साथियों, याद रखिएगा, ठीक है। ढाई सौ घंटे लगते हैं उनकी शॉल बनाने में, ठीक है। चलो ओके जी, कैसा लगा आज का session? चलो कैसा लगा आपको session? पहले तो ये बताओ कमेंट सेक्शन में कि session कैसा लगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, और यहाँ पर तो कोई भी भाई देखो आप लोगों के अच्छे कमेंट्स, इस तरीके के कमेंट्स के लिए तो मैं हमेशा खुला है। आज सब लोगों से उम्मीद भी करूंगा कि इस वीडियो को देखने के बाद सब छात्र, अगर मान के चलो एक हज़ार लोग भी देख रहे हैं तो एक हज़ार लोग यार प्लीज़ कमेंट जरूर करना। आपकी हर एक कमेंट का मैं वेट करूंगा, क्योंकि आपके जो कमेंट्स होते हैं वो काफ़ी हेल्प करती हैं मुझे समझने में कि यार आखिरकार session कैसा जा रहा है, कैसा नहीं जा रहा है, कौन सी चीज़ें जो ऐड कर लूँ, कौन सी चीज़ें जो घटा लूँ, ठीक है। और लाइक का बटन जरूर दबाइएगा जाते जाते, क्योंकि आपका हर एक लाइक मदद करेगा मेरे को ये समझने में कि आपको session पसंद आ रहा है दोस्तों, ठीक है। चलिए, thank you so much, thank you everyone. And yes guys, if you want to purchase a batch, right, एक ऐसा बैच जो खत्म हो जाएगा, रिकॉर्डिंग देखना चाहते हैं, बिकॉज हम लोग बैच ऑलरेडी लगभग खत्म करने पर हैं हम लोग, है ना, उसकी रिकॉर्डिंग आप लोगों को मिल जाएंगी। टीचिंग एग्जाम्स में जाना है, SuperCoaching पे जाना है, व्यू पास डिटेल पे जाना है साथियों, आप लोगों को नीचे जाना है यहाँ पर और व्यू फुल कोर्स पे क्लिक करना है। व्यू फुल कोर्स पे क्लिक करने के बाद आप लोगों को एक discount कूपन भी आपको मैं दे देता हूँ, याद रखिएगा this discount coupon is basically capital L O K E S H B, Lokesh B is the discount coupon, आपको अप्लाई करना है and you will get off of thirty five percent off, right. तो इक्कीस सौ चवालीस रुपये में आप लोग देख सकते हैं साथियों। फटाफट से टू एक्स की स्पीड पे देख जाओ जितने भी classes कराई हैं, ठीक है। कंप्यूटर की classes मैं ले रहा हूं इसमें, और और EVS की क्लासेस मैं ले रहा हूँ, साथ ही अजय सर ले रहे हैं सीडीपी की क्लास, मैथ्स की क्लास हिमांशु सर ले रहे हैं, प्रतीक शिवालिक सर की भी क्लासेस अवेलेबल हैं इसी में, ठीक है। और जितने भी ऑफलाइन और ऑनलाइन कोचिंग सेंटर्स हैं वो अवेलेबल हैं। इक्कीस सौ चवालीस रुपये में आपको 300 मॉक टेस्ट भी हैं PRT के, इक्कीस सौ चवालीस रुपये में ही आप लोगों को साथियों जितने भी ऑफलाइन ऑनलाइन कोचिंग सेंटर्स की रिकॉर्डिंग्स है वो अवेलेबल है। तो everything is available in this batch guys. और कुछ छात्र ऐसे भी होंगे जो हमारे बैच से होंगे, वो सब लोगों से आप फीडबैक भी ले सकते हैं कि बैच कैसा जा रहा है। Open, we are open to do feedback, right. और कुछ डेमो वीडियोस भी हैं जो आप देख सकते हैं। किसी भी तरीके से बैठकर क्लासेस नहीं होती, खड़े होकर क्लासेस होती है जैसे मैं ले रहा हूं। और एक और चीज, लोकेश भी ही कूपन कोड है जिससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल सकता है। अदरवाइज कोई कॉल करके कहे कि इससे मैक्सिमम डिस्काउंट वो वगैरह, ठीक है, तो याद रखिएगा उसे बचें, ठीक है, नक्कालों से सावधान। तो सिर्फ और सिर्फ Lokesh B, capital L O K E S H B है ना, यही कूपन कोड लगाना है आप लोगों को अगर मैक्सिमम डिस्काउंट चाहिए तो, ठीक है। Thank you so much. Science भी है, साइंस भी है इसमें, साइंस भी है, ठीक है। चलिए।